केंद्र सरकार ने एलआईसी कर्मचारियों के वेतन में बढ़ोतरी को मंजूरी दे दी है। इससे करीब एक लाख कर्मचारियों और तीस हजार पेंशनर्स को लाभ मिलेगा। केंद्र सरकार ने एलआईसी कर्मचारियों के वेतन में सत्रह फीसदी बढ़ोतरी को मंजूरी दे दी है। ये बढ़ोतरी अगस्त 2022 से प्रभावी माना जाएगा। इसका मतलब है कि एलआईसी कर्मचारियों को अगले महीने सैलरी के साथ एक बड़ा अमाउंट मिल सकता है। केंद्र सरकार की मंजूरी के बाद इन कर्मचारियों का वेतन अगले महीने से बढ़कर मिलेगा। कर्मचारियों के वेतन में सत्रह फीसदी की बढ़ोतरी के बाद एलआईसी के ऊपर हर साल चार हजार करोड़ रुपए का भार पड़ेगा। वहीं 1 अप्रैल 2010 के बाद ज्वाइन किए चौबीस हजार कर्मचारियों का एनपीएस कंट्रीब्यूशन 10 फीसदी से बढ़ाकर चौदह फीसदी हो जाएगा। संशोधन में LIC Pensioners को उनके योगदान को प्रोत्साहित करने के लिए एक मुश्त भुगतान भी शामिल किया जाएगा। इससे तीस हजार से ज़्यादा पेंशनर्स और पारिवारिक पेंशनर्स को लाभ मिलेगा। कंपनी ने अपने एक बयान में कहा है कि सरकार ने पहले पारिवारिक पेंशन की मात्रा बढ़ाई थी, जिससे इक्कीस हजार से ज़्यादा फैमिली पेंशनर्स को लाभ हुआ था। कंपनी ने कहा कि इस बदलाव से एलआईसी से जुड़े कर्मचारियों और पेंशनर्स पर सकारात्मक प्रभाव पड़ेगा। कंपनी ने कहा है कि ये एलआईसी को भविष्य की पीढ़ी के लिए अधिक आकर्षक रोजगार प्रस्ताव भी बनाएगा। एलआईसी इस वेतन संशोधन के लिए भारत सरकार का आभारी है, जिससे सभी एलआईसी कर्मचारियों और उनके परिवार को लाभ होगा। ये बढ़ोतरी सरकार द्वारा हाल ही में महंगाई भत्ते में 50 फीसदी की बढ़ोतरी के बाद आई है। इसका मतलब है कि केंद्र सरकार के तहत आने वाले कर्मचारियों को चार प्रतिशत DA में बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। गौरतलब है कि केंद्रीय कैबिनेट ने बड़ा फैसला लेते हुए सरकारी कर्मचारियों के महंगाई भत्ते और पेंशनर्स के लिए महंगाई राहत में चार फीसदी बढ़ोतरी करते हुए पचास फीसदी कर दिया है। इससे करोड़ों कर्मचारियों और पेंशनर्स को लाभ मिलेगा। ये महंगाई भत्ता एक जनवरी 2024 से प्रभावी माना जाएगा। जानकारी कैसी लगी है हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। जल्द मिलेंगे तमाम जानकारियों के साथ, देखते रहिए inkhabar.